हेलो इस वी जए विदियो हम देखेंगे प्राइवेट क्लाउड मौडल के बारे में प्राइवेट क्लाउड मौडल क्या होता है इंधिस्टेम अन द सर्विशिस अर एकसेसिबल ओनली विदिन दी ओरग्नाइशिन जो organization का part है सिर्फ वो ही लोग इसको access कर सकते हैं बट ऐसा निये कि जो organization का part है सिर्फ वो ही इसको manage भी करेंगे so it can be managed by a third party also so manage हो सकते हैं कि third party कर रही है बट जो system और services है एक private cloud model के उनको कौन use करेगा सिर्फ organization के अंदर के लोग so it can be managed by a third party also ठीक है so हम कह सकते हैं कि private cloud allows the infrastructure to be accessed only by the members of the organization so इसके कुछ examples हैं private cloud के so examples कौन कौन से हैं private cloud के वो हम देखते हैं अब यहां पे so example हैं जैसे कि Microsoft प्राइविट क्लाउड प्रॉइड करता है then we have this VMware यह भी प्राइविट क्लाउड प्रॉइड करता है इलास्ट्रा प्राइविट क्लाउड प्रॉइड क्लाउड के सर्विसिस को एक्सेस कर सकते हैं तो यह कुछ एग्जामपल्स हैं प्राइविट क्लाउड के अब इसका डियाग्राम देखते हैं प्राइविट क्लाउड का कैसे काम करता है है सो प्राइविट क्लाउड की जब बात कर रहें तो ले आशसे हमहारे पास एक और्ग्नाइशन हाईеф यह हम कहते हैं कि कंपनी हैं कंपनी यह और इस कंपनी ने अपना क्लाउड सेट अप कराया अपनी कंपनी के अंदर अब इस cloud के अंदर क्या होगा कुछ resources होंगी so मैं यहाँ पर कुछ systems बना देता हूँ let us say कुछ systems यहाँ पर लगे हुए कुछ storage devices है network के resources है so there are various resources in this cloud so these are all are the resources और इन resources को access कौन करेगा जो इस organization के part है इस company के जो part है so let us say एक user है user a b c एक user है user x y z so यह दो users इस cloud को access कर रहे है अब इसमें एक चीज को आपको ध्यान रखना पड़ेगा that both of these users both the users should be member of organization or company a जिसका cloud है should be member of company a तब भी वो इसको access कर सकते हैं so यह तो ओगया private cloud कैसे है अब इसमें देखो अगर कोई भारी इसको access करने की कोशिश करेगा तो इसको access करेगा तो इसको access नहीं कर पाएगा तो यह ता प्राइवेट क्लाउड का एक सिंपल सा डाइग्राम जिसकी में समझ भी सकते हो और आपको explain करने में काफी असानी रहेगी अब प्राइवेट क्लाउड के हम देखते हैं कुछ benefits और जनरली हम जो benefits देख रहे हैं वो देख रहे हैं private cloud के benefits over public cloud model तो सबसे पहली बाग तो अगर एक boundary के अंदर रखा हूआ है यह पूरा cloud model तो इसमें जो security है वो जयादा होगी so we can write high security and privacy तो जो security है और जो आपके data की privacy है वो ज्यादा होगी in private cloud then इतने एक जो बनाया है हमने private cloud हो कुछ specific number of users के लिए बनाया है so we have more control on the private cloud private cloud के उपर जो control है वो थोड़ा ज्यादा होता है then cost and energy efficiency so cost and energy efficient होता है यह ठीक है and the final is improved or increased reliability और इन सब पार्ट को आप इस चीज़ से कह सकते हो that private cloud model is is used by or is used only by trusted people बाइ जो इस company में काम कर रहा है trusted है इस organization का उसी को करते है सपोज एक company है जिसका cloud दिल्ली के अंदर है और उन्हें अपने लोकली इस cloud को बनाया है तो दिल्ली के अंदर ही प्राइसिंग भी इसमें add हो जाएगी और आपको एक नया hardware setup करना पड़ेगा पूरा तो प्राइस जो है वो बढ़ जाता है देन scalability is limited और you can say restricted क्योंकि एक बार आपने जितनी resources अपने system में लगाई है उतने से ही आप जनरली उसको scale करने की कोशिश करते हो अगर आप ज्यादा लगाओगे तो आपकी जो costing वो बढ़ती आती है कि आपको यहां से इन से कुछ रिटेन में नहीं मिलता जनरली आप अपने employees से अपने services को यूज करने के पैसे नहीं लेते हो तो यह थोड़ा सा limited होता है बैन skilled people are required to manage the cloud अब company में generally क्या होता है कि अगर एक java का developer है एक oracle का developer है तो आपको इनके लावा एक cloud का भी developer और एक admin को रखना पड़ेगा so skilled people is required क्योंकि अभी जो पूरा cloud हो आगिया यह किसका पार हो गया एक organization का एक company का so this is all for this particular video lectures में में private cloud के वार में देखा in the next video we will see about the hybrid cloud model so thank you for watching the video please subscribe to my youtube channel for more such tutorials thank you